आज हम सिखेंगे कि आप अपनी inquiry कैसे देख सकते हैं Inquiry टैप पे क्लिक करेंगे तो आपको Inquiries दिखेंगी Inquiry के अंदर Customer का नाम, उसकी Email ID, उनका Mobile Number और उनका सवाल होता है आप यहाँ से तीन Action ले सकते हैं एक कर सकते हैं आप उनको Call, दूसरा कर सकते हैं उनके साथ Chat, Reply पे क्लिक करके यहाँ पे Customer का जो भी सवाल है वो आपको देखेगा और आप उनको जो जवाब देना चाहते हैं आप Reply के Button पे क्लिक करके उनको जवाब दे सकते हैं इसके लिए आपके पास Internet Connection होना चाहिए, इसके लावा आप तीसरा Option जो कर सकते हैं वो है Book Now, Book Now पे क्लिक करके आप एक तरीके से उनकी Booking अड़ कर सकते हैं Booking अड़ करने के बाद यह Booking आपको आपके Appointment Calendar और Booking Tab में दिखेगी जब भी आप यहाँ से Booking करते हैं तो एक SMS कस्टमर को जाता है कि उनकी Booking होई है तन्यवाद